कपूर अपने एंटीबायोटिक और एंटी फंगल गुणों के चलते पूजा हवन सामग्री के अलावा सेहत और Beauty के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, इसीलिए हम सभी इसका इस्तेमाल भी करते हैं। यदि आपने अपने Beauty प्रसाधन में इसे भी जोड़ लिया है तो आपकी कई सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी, क्योंकि ये इतना लाभकारी है और बेशकीमती है इसका तेल। तो आइए जानते हैं कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे और क्या-क्या इसके स्वास्थ्य लाभ होते हैं। जी हाँ, वैसे तो कपूर का तेल बाज़ार में आसानी से आपको मिल जाएगा, दुकान पर जाएंगे तो, लेकिन इसे घर पर भी बहुत आसानी से आप बना सकते हैं, जिस पर ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं आप। इसे घर पर बनाने के लिए नारियल के तेल में आपको कपूर के कुछ टुकड़े डालना होता है और किसी एयर टाइट डिब्बे में इसे भर करके रख लेना होता है। कुछ समय में नारियल का ये तेल कपूर के सत्व को ग्रहण कर लेता है अपने अंदर और ये तैयार हो जाता है कपूर का तेल आपके लिए कमाल का। अब जानते हैं कि क्यों इसे तैयार करना है, यानी कि नारियल तेल में कपूर डाल करके क्यों रखना है, हमें क्या लाभ होंगे इसके। कपूर के तेल को त्वचा पर अगर आप लगाते हैं तो फोड़े फुंसी और मुहासे ठीक होने लग जाते हैं, यानी कि स्किन संबंधी समस्या को ये समाप्त करता है। इससे केवल मुहासे दूर नहीं होते हैं, बल्कि ये आपकी त्वचा पर मुहासों के पुराने जो दाग धब्बे पड़ जाते हैं, यानी कि देखा होगा आपने कोई घाव या छोटी फुंसियाँ होती हैं या फिर मुहासे होते हैं, वो जाने के बाद भी उसका दाग रहता है स्किन पर, तो उसको भी ये जड़ से समाप्त करता है। या फिर एक टब पानी में गुनगुना गर्म पानी लीजिए एक टब, और उसमें थोड़ा सा कपूर का ऑयल डाल दीजिए। इसके बाद इसमें कुछ देर अपने पैरों को डुबो करके रखिए, इससे आपकी एड़ियां साफ हो जाएंगी और फटी एड़ियों से आपको जल्दी ही राहत मिल जाएगी। सर्दियों में ये समस्या ज़्यादा होती है लोगों को कि एड़ियां फटती हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा उपाय है। यदि आपके पैरों में कोई इन्फेक्शन या फिर फंगस लगा हुआ है तो भी ऐसा करने से फंगस हट जाएंगे और साथ ही साथ दर्द से आपको राहत मिल जाएगी। तो इसलिए भी ये कमाल की औषधि है, इसका प्रयोग जरूर कीजिए। कपूर का तेल बालों में लगाने से बाल जल्दी बढ़ने लगते हैं, बाल मजबूत होते हैं और बाल झड़ने रुक जाते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, कपूर के तेल को दही में मिला करके बालों की जड़ों में लगाना होगा तो ज़्यादा काम करेगा। एक घंटे तक लगा करके छोड़ना होगा, सूख जाए इसके बाद आपको धोना होगा नॉर्मल पानी से, इससे आपके बाल जल्दी से लंबे होते हैं। स्किन में आपके यदि मान लीजिए कोई जले कटे का निशान हो गया है, यानी कि जल जाती है कई बार स्किन या फिर कट जाती है स्किन, तो निशान छूट जाता है। वैसे में क्या करें आप, कपूर के तेल को उस हिस्से पर आप लगाइए, इससे निशान धीरे-धीरे हल्का होता चला जाएगा और आपकी स्किन स्मूथ हो जाएगी। त्वचा की किसी भी प्रकार की समस्या हो, कपूर का तेल उसे समाप्त करने में आपकी मदद करता है। स्किन को साफ, स्वस्थ, चिकना और बेदाग बनाने में मदद करता है, तो इसलिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब मान लीजिए किसी को अंदरूनी दर्द लग जाए, यानी कि कई बार चोट लगती है जो ऊपर से नहीं दिखती है, कटती नहीं है स्किन पर अंदर अंदर चोट लग जाती है, तो ऐसे में कपूर का तेल बहुत असरदार औषधि के रूप में कार्य करता है। इसके लिए शरीर के किसी भी भाग में आपके दर्द होने पर कपूर का तेल इस्तेमाल कीजिए, हल्का गुनगुना कीजिए उसको और उस स्थान पर आप हल्के हाथों से मसाज कीजिए, आपको राहत मिलेगी। ध्यान रखें, जब मसाज करने की स्थिति हो, दर्द न हो रहा हो मसाज करने से तो मसाज कीजिए। अगर दर्द हो रहा हो, घाव ताज़ा है तो आप उस पर केवल इस ऑयल को लगा करके छोड़ दीजिए, इन्फेक्शन का खतरा नहीं रहेगा। खुजली अगर स्किन पर हुई हो उसको भी ये जड़ से समाप्त करने में मदद करता है। तनाव कम करने के लिए कपूर का तेल बहुत फायदेमंद होता है। इसके लिए आपको इसे माथे पर लगाना होगा, बालों में इसकी मसाज करनी होगी, इससे तनाव कम होगा। साथ ही साथ अगर डैंड्रफ की समस्या है तो वो दूर हो जाएगा। बालों का झड़ना इसीलिए इससे रुक जाता है। डैंड्रफ की समस्या रुकेगी तो आप सभी जानते हैं कि बाल झड़ेंगे नहीं। कपूर के तेल से मसाज कीजिए आप अपनी, इससे आपके बालों के झड़ने की समस्या भी रुकेगी, आपकी स्किन भी बहुत साफ सुथरी हो जाएगी। तो इन दोनों समस्याओं को आप आसानी से खत्म कर सकेंगे इस औषधि से। इसीलिए ये कमाल की औषधि है, इसका प्रयोग जरूर करना चाहिए हम सभी को, क्योंकि इससे सारे लाभ प्राप्त किए जा सकते हैं। तो कपूर का तेल आप घर पर बनाइए और इसका लाभ प्राप्त कीजिए। आप सभी ये वीडियो देख रहे हैं Ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से, ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।